गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? devbhoomi education point में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आ, पहली बार हमारे चैनल पर हैं तो सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा लेना, आपको हमारे सारे अपडेट मिलते रहेंगे। दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों से आज जो इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ ये है सहायक लेखाकार भर्ती परीक्षा की, ठीक है। तो सहायक लेखाकार भर्ती परीक्षा को जो नवयुवक हैं वो चाहते हैं कि इस परीक्षा को रद्द करके दोबारा से ये भर्ती परीक्षा कराई जाए। अब इस पर हम जानेंगे पूरी प्रक्रिया कि क्यों ऐसी बातें निकल के आ रही हैं, क्यों वो चाह रहे हैं कि नवयुवक ये चाह रहे हैं कि ये भर्ती परीक्षा रद्द हो, क्या ये परीक्षा दोबारा सच में रद्द होगी या इस पर क्या डिसीजन निकलेगा। और आ, सबसे पहली बात यह है कि क्या इस पर जो नवयुवक हैं, बेरोजगार नौजवान हैं, वो क्या मांग कर रहे हैं। सहायक लेखाकार की भर्ती परीक्षा में गड़बड़ी के आरोप लगाते हुए सोमवार को उम्मीदवारों ने अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के दफ्तर पर प्रदर्शन किया। उनका कहना है कि इतनी गड़बड़ियों से उम्मीदवारों के भविष्य पर तलवार लटक गई है। कहा कि परीक्षा में हिंदी अनुवाद में कई बड़ी गलतियां आई थी। 30 से 40 प्रश्न केवल न्यूमेरिकल थे, जिन्हें दो घंटे की परीक्षा अवधि में हल कर पाना किसी भी बड़े से बड़े तैयारी वाले धुरंधर स्टूडेंट के बस में भी नहीं था। परीक्षा में 80 से 90 प्रतिशत सवालों को पहले ही पहली पहेली की तरह बनाकर पेश किया गया था। परीक्षा के पुराने पैटर्न और नए पैटर्न में काफ़ी अंतर था। जिस पैटर्न पर पेपर आया था वैसी किताबें भी अभी तक बाज़ार में उपलब्ध नहीं हैं। उन्होंने आयोग के सचिव को ज्ञापन देते हुए मांग की कि परीक्षा रद्द की जाए। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए कितनी आ, मतलब बड़ी बात इन्होंने कही है। 30 से 40 प्रश्न केवल न्यूमेरिकल बेस्ड थे, जिसको मतलब अगर कोई ऐसा बच्चा है जो आ, बहुत दबा के प्रिपरेशन कर रहा है, अच्छे टच में है, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ता है, वो भी दो घंटे के भीतर उनको सॉल्व नहीं कर पाएगा, यानी कि उसके लिए मुश्किल हो जाएगा, यूँ कह सकते हैं। अब यहाँ पर दो घंटे में हल कर पाना मुश्किल था, नंबर एक। दूसरा, में 80 से 90 प्रतिशत सवालों की को जो है एक पहेली बना करके, मतलब घुमा फिरा करके, बहुत तोड़ मरोड़ करके, मतलब इस तरीके से पेश किया गया था कि बच्चा उस वहाँ तक जो है पहुँच ही ना पाए, ठीक है। तो इस तरीके का और पैटर्न, जो परीक्षा पैटर्न था वो बिल्कुल विभिन्न प्रकार का और मतलब अलग तरीके का पैटर्न बनाया गया था, और जिस पर जो सिलेबस के पर बेस्ड नहीं था, सिलेबस से बाहर का था, ठीक है। और इस पर ऐसी किताबें अभी तक जो है बाज़ार में उपलब्ध भी नहीं है जिससे कि बच्चे प्रिपरेशन कर पाए। तो यहाँ पर इतनी सारी गड़बड़ियों के बीच जो है परीक्षा दी गई और उसके बाद अब ये बेरोज़गार नौजवान जितने भी हैं, जिन्होंने अभ्यर्थी जितने हैं, जिन लोगों ने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है, वो चाहते हैं कि इस परीक्षा को रद्द करके दोबारा से परीक्षा कराई जाए। ये इनकी डिमांड है और लगातार ये लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। और आपका क्या मानना है, आप इस बारे में अपनी क्या राय रखते हैं दोस्तों? कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके रख, जो अपनी बात पहुंचाना बाकी लोगों तक भी, क्योंकि ज़रूरी होता है, आप हर किसी की राय बहुत ज़रूरी होती है। कुछ लोग वहाँ पर फिजिकली, मोरली और इकोनॉमिकली सपोर्ट कर रहे हैं, तो कुछ लोगों का ये भी फ़र्ज़ है कि सोशल मीडिया पर अपनी राय रखें, ज़्यादा लोगों तक बात पहुंचाएं। ठीक है, तो आप लोग भी अपनी राय, अपनी जो है अपनी बात, अपने मन की जो आप चाहते हैं या आपको क्या लगता है इस बारे में, तो आप उसको कमेंट करके ज़रूर बताएं, अपनी बात रखें। इस वीडियो में इतना ही है। अगली वीडियो में अगली इन्फॉर्मेशन और अगले क्लास में हम मिलेंगे। तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद।